साइकिनिक स्टाम जुआत का रिमनेंट अभी जो डिव टिप्रेशन है तो मॉर्णिंग 8.30 का इसका पोजिशन 120 किलिमीटर साउथ साउथ वेस्ट पूरी में दूर में है बट अभी हमारा जडलाई ភ में आप लोग देखेंगे आल्मवस्ट पूरी का नजदिक आ रहे हैं तो हमारा है इसका इसका मॉमेंट नौर्थ नौर्थ ट्वार रहेगा और weekend भी होगा towards West Bengal का coast जाएगा ये अपडेट है अभी weather का जो आपडेट है almost हमारा coastal observations है इसमें along the coastal districts में सभी जाएगा में rainfall activity चल रहे अभी शारे वारवजे जो rainfall activity का report हमारा आया है परादिप में highest rainfall वाजे से दोपर अभी शाड़े बारबाजे तक 63 mm बारिश हो जो हुआ है परादिप में हाइस रेंफाल वोबनिस्टर में भी बारिश हो रहा है और स्क्वाली वेदर अलंग्दा कोस्ट लाइन चल रहा है आइबी तोवहरी हैवेवेवरेनफाल बारिशोर लाइन हम मरेश हा कोस्टल दिस्टिक्स का सहभी दिस्टिक्स विजे वरा जगट सिंपूर चंदरपरा कोतोः चाजपूर बालाशोर में अध्रोक कुर दापुरी शाओतों कोस्टल का अमाड़ा नॉर्भांज हो अंगोल दिस्टिक्स में भी heavy rain का chances है, noeg or condemn districts में भी already हो रहा है, तो heavy rain fall में इसमें chances है. तो mainly agriculture activity जो पहचे से हम लोग बोला, तो उजशी एगडरी कलचर अक्टिविटी का impact ज़्यदा है, localized water logging mainly urban area में traffic congestion chances है, तो along that offshore, offshore जो area है, इसमें जो बहुत ही भल्लेबरेबल स्ट्रक्चार्स होता है, जो उसमें प्रांचेस आप ट्रीज जो उसमें तूट सकते हैं, अलंग दा कोस्ट लाइन अली, क्योंकि क्वास्टी विंड है, ज्यादा विंड्स तो नहीं है, अलंग दा कोस्ट लाइन, भूबनेश्चर में भी स्ट्रक्चार्स होता है, बारिष आभी नौट कोस्टल उनिशा का डिस्टिक्स, अजर्णिंग इन्टिक्स में, बारिष हेवी तो बेरी हेवी रेंपल होगा, अभी हमारा जो स्ट्लाइट इमेंस में जो आ रहा है, बारिष का देटा तो आम लोग को अब्जर्बेशन स् पहादरेट जो है, इसमें केंद्रापरा, जगत सिंपूर, हमारा भद्रोक, एशार्ब डिस्टिक्स में, हमारा खुर्दा में भी रेंपल अक्टिविटी चल रहा है, कुछ-कुछ जागा में इन्टेंस रहा है, जो स्ट्लाइट अब्जर्बिशन है, इससे इंडिकेट क कर दे पर देएने हो जादे ऑ्र्दाबिशन के गत्व बाहा है, को भी रहा है, कुछ-कुछ एप प्रता कर देएएने ह।